आज हम डिस्कस करेंगे Eddy Current Dynamometer. ये absorption type eddy current dynamometer है। यहाँ पे हम पावर को एडी करंट की हेल्प से एब्जॉर्ब करेंगे, फिर टॉर्क और पावर को कैलकुलेट करते हैं। तो एडी करंट से हम पावर को कैसे एब्जॉर्ब करते हैं, तो पहले थोड़ा सा एडी करंट समझ लेते हैं। देखिए, एडी करंट मीन्स जो फैराडे लॉ ऑफ इंडक्शन पे बेस्ड होता है। जैसे देखिए, कोई भी मैग्नेटिक फील्ड में, जैसे कोई मैग्नेटिक फील्ड है, जब कोई कंडक्टर इसमें कट करता है, क्लियर है कि नहीं, तो इस कंडक्टर पे, इस कंडक्टर के सरफेस पे ईएमएफ इंड्यूस्ड होता है। इसी इंड्यूस्ड ईएमएफ को हम क्या बोलते हैं, एडी करंट, जिसका खुद का मैग्नेटिक फील्ड होता है। इसका जो मैग्नेटिक फील्ड, जो एडी करंट जनरेट हुआ है, इसका भी अपना खुद का मैग्नेटिक फील्ड होता है, जो कि प्राइमरी जो मैग्नेटिक फील्ड है उसके अपोजिट्स होता है, जिससे वो रिस्ट्रिक्शन प्रोवाइड करता है। उसी रिस्ट्रिक्शन की हेल्प से हम पावर को एब्जॉर्ब करते हैं। तो इस Eddy Current Dynamometer में इसी एब्जॉर्प्शन एडी करंट को हम यूज करते हैं और पावर को एब्जॉर्ब करते हैं। तो ये Eddy Current Dynamometer का ये डायग्राम है। इस डायग्राम में पहले हम देखते हैं कंस्ट्रक्शन। तो ये शाफ्ट है, ये जो बीच का जो पोर्शन है ये शाफ्ट है। ये शाफ्ट जिस भी, जिस इंजन का पावर मेजर करना है उससे हम कनेक्ट करते हैं। इस शाफ्ट से कनेक्टेड होता है स्टेटर, सॉरी रोटर। ये दोनों साइड रोटर है, ये भी रोटर है। जब ये शाफ्ट रोटेट करेगा तो ये रोटर भी रोटेट करेगा। और यहाँ पे होता है मैग्नेटिक, मैग्नेट यूज करते हैं जो कि कॉइल में बॉन्डेड होती है। यहीं से हम पावर को सप्लाई देते हैं, यहाँ से हम पावर को सप्लाई देते हैं। ये दोनों साइड कॉइल होती है। यहाँ मैग्नेटिक फील्ड मैग्नेट्स में कॉइल हम बॉन्डेड किए रहते हैं, जिससे कि जब हम करंट को प्रोवाइड करें तो मैग्नेटिक फील्ड वहाँ पे जनरेट हो इस तरीके से। तो इसका सिंपल कंस्ट्रक्शन होता है। और जो आउटर फ्रेम है, इसे आउटर फ्रेम को हम बोलते हैं स्टेटर। ये स्टेटर है और यहाँ पे हमारा अटैच होता है टॉर्क आर्म, स्टेटर से टॉर्क आर्म, और यहाँ पे कनेक्टेड होता है हमारा टॉर्क गेज, जिस पे पॉइंटर होता है। ये है टॉर्क गेज। जितना भी रिस्ट्रिक्शन इस स्टेटर पे आता है उसको हम टॉर्क आर्म की हेल्प से टॉर्क गेज में कैलकुलेट कर लेते हैं और टॉर्क निकालने के बाद हम पावर को कैलकुलेट करते हैं। तो इस तरीके से इसका है कंस्ट्रक्शन। अब चलिए वर्किंग प्रिंसिपल देखते हैं। जब हम कॉयल में पावर को सप्लाई देंगे तब यहाँ पे क्या जनरेट होगा, मैग्नेटिक फील्ड। ये पूरा मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा दोनों साइड। देखिए कॉयल है आपका, ये क्रॉस सेक्शन डायग्राम आपको दिखा रहे हैं। अब जिस जैसा अरेंजमेंट होता है उस डायग्राम को अभी हम देखेंगे। तो जब आप कॉयल को सप्लाई प्रोवाइड करेंगे, डीसी सप्लाई, तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा। और जिस भी इंजन का आपको पावर आउटपुट या किसी भी चीज़ का पावर आउटपुट आपको जिसका कैलकुलेट करना है उसको इससे कनेक्ट करेंगे, इसके शाफ्ट से। जब ये शाफ्ट कनेक्ट होगा तो ये जो शाफ्ट है ये रोट, रोटेशन में आ जाएगा। जब ये रोटेट करेगा तो रोटर भी साथ में रोटेट करेगा और ये रोटर इसके मैग्नेटिक फील्ड को कट करेगा। ये देखिए जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट है उसको बार बार कट करेगा। जब ये कट करेगा तो इसके आउटर लेयर सरफेस पे, रोटर के आउटर सरफेस पे ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा। यही ईएमएफ क्या होता है हमारा एडी करंट, और इसकी एडी करंट से ही इसका खुद का मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा। इसका मैग्नेटिक फील्ड जो होगा वो जस्ट इसके अपोजिट्स होगा जो इसको प्रोवाइड कर रहा है। क्लियर है कि नहीं? मीन्स जो एडी करंट के द्वारा जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा वो जिससे जनरेट होता है उसी को अपोज करता है। क्लियर है कि नहीं? ये रोटर को अपोज प्रोवाइड करेगा, इसके रोटेशन को रोकेगा। और यदि आप ज़्यादा करंट प्रोवाइड करेंगे कॉयल में तो ज़्यादा एक्साइटेड होगा कॉयल, तो मैग्नेटिक जो यहाँ पे एडी करंट द्वारा जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा वो ज़्यादा जनरेट होगा, तो ये रोटर रुक भी सकता है। तो इसी रिस्ट्रिक्शन को हम जितना स्टेटर में जो रिस्ट्रिक्शन आएगा इस रिस्ट्रिक्शन को हम टॉर्क गेज द्वारा गेज को कैलकुलेट, डायरेक्ट हम टॉर्क को यहाँ से कैलकुलेट करते हैं और इसी टॉर्क की हेल्प से हम पावर को कैलकुलेट करते हैं। आपको पता है टॉर्क और पावर में क्या रिलेशन है। इस फार्मूले से P equal to T into omega, torque आपने यहाँ से कैलकुलेट किया और ओमेगा इक्वल टू होता है two pi N upon sixty, और एन अपन की क्या है, ये शाफ्ट स्पीड है। रिस्ट्रिक्शन कंडीशन में हम शाफ्ट की स्पीड लेंगे और यहाँ से हम पावर को कैलकुलेट करते हैं। तो इस तरीके से eddy current dynamometer वर्क करता है। अब ये डायग्राम देखिए, ये डायग्राम आपका प्रॉपर नहीं है, ये कंस्ट्रक्शन डायग्राम मीन्स कर सकते हैं आपके जो क्रॉस सेक्शन कट करेंगे तो वो डायग्राम होता है। जो प्रॉपर डायग्राम है वो ये प्रॉपर डायग्राम है। तो ऐसे ही आपका होता है eddy current dynamometer. तो यहाँ पे यदि इस डायग्राम को देखेंगे तो यहाँ बीच में आपका शाफ्ट है, ये रोटर है और ये आपका जो आउटर सेल है ये आपका एज स्टेटर वर्क करता है। जब यहाँ पे आप रिस्ट्रिक्शन प्रोवाइड करेंगे तो बहुत ज़्यादा हीट जनरेट होता है। उसी हीट को अवॉइड करने के लिए हम रो-, वाइंडिंग रोटर और आउटर सेल के बीच में हम कूलिंग वाटर प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि वाइंडिंग वगैरह जल ना जाए, ये जो वाइंडिंग है वो बर्न ना हो जाए, उसी को अवॉइड करने के लिए हम इसमें कूलिंग भी प्रोवाइड करते हैं। तो इस तरीके से आपका एक पाइप साइज स्ट्रक्चर आपका होता है जिसको मेजर करते हैं। ये शाफ्ट होता है, यहाँ पे जिसके इंजन को, अ, पावर को कैलकुलेट करना है उससे कनेक्ट करते हैं और रोटेट रोटेट करता है। और यही आउटर सेल पे इसके क्या जनरेट होता है, एडी करंट। इस डायग्राम में देखिए एडी करंट आउटर सरफेस पे जनरेट होगा और ये स्टेटर केसिंग हो गई। और जो एडी करंट जनरेट होगा, जो जितना रिस्ट्रिक्शन आएगा उसको हम टॉर्क आर्म से कैलकुलेट करते हैं और टॉर्क गेज आपको डायरेक्ट, देखिए डायरेक्ट आपको टॉर्क की वैल्यू यहाँ पे मिलती है और टॉर्क से आप पावर को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से eddy current dynamometer वर्क करता है। तो कूलिंग वाटर के लिए देखिए आप कंफ्यूज मत होइए, कूलिंग वाटर इसके आउटर जैकेट पे फ्लो होता है, मीन्स वाइंडिंग और जो केसिंग है आउटर केसिंग उसके बीच में कूलिंग वाटर फ्लो होता है। जो कि यहाँ पे देखिए जब इसको रिस्ट्रिक्ट करेगा तो एब्जॉर्प्शन टाइप dynamometer आपको बताया था, जैसे आपने प्रोनी ब्रेक देखा था, तो यहाँ पे जब रिस्ट्रिक्शन होगा तो रिस्ट्रिक्शन के कारण हीट भी जनरेट होगा। उसी हीट को अवॉइड करने के लिए, क्योंकि ज़्यादा हीट हो जाएगा तो कॉयल बर्न हो जाएगी, ये दोनों को जो कॉयल है यहाँ पे देखिए ढेर सारी कॉयल लगी होगी इस तरीके से, क्लियर है कि नहीं। यहाँ पे मैंने दो दो कॉयल में दिखाया था, लेकिन इस तरीके से आपका होता है कॉयल, एक्साइटेड कॉयल, जो कि केवल क्या करते हैं जब इसको एक्साइट करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करेगी। तो इस तरीके से कॉयल लगी होती है। इसी कॉयल को अवॉइड करने के लिए बर्न ना हो जाए तो कूलिंग वाटर हम प्रोवाइड करते हैं। तो।